Hello दोस्तों, ये है Honda Shine 125 BS6। ये ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट में आती है, चार कलर ऑप्शन के साथ। और आप देख रहे हैं इसका ब्लैक कलर और ड्रम वेरिएंट के साथ इसमें क्या क्या फीचर्स दिए हैं, माइलेज क्या है, ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको इसका जो वाइजर है उसके ऊपर एक ब्लैक कलर का विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है, जिसके ऊपर Honda का स्टिकर दिया गया है। और नीचे की साइड में आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। और इसके वाइजर पर आपको ग्राफिक्स की पट्टियाँ मिल जाती हैं रेड और सिल्वर कलर की। और यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ। तो जैसा कि यहाँ से आप इसकी हाई बीम को भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको रोशनी मिल जाती है। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में। तो यहाँ से आप इसके मडगार्ड को देख सकते हो, जो कि ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दिया गया है। और इसके मडगार्ड के साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं दोनों साइड में, और ब्लैक कलर के इसमें एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसके टायर के साइज़ की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का यहाँ पर आपको टायर साइज़ मिल जाता है। इसमें ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको जो है कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें फुली एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल दिया है। इसमें जो है स्पीडोमीटर, ओडोमीटर और फ्यूल मीटर सब कुछ एनालॉग टाइप का मिल जाता है। यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं। यहाँ पर main headlight indication light, turn signal indication light और गियर की न्यूट्रल लाइट दी गई है। और यहाँ पर फ्यूल मीटर मिल जाता है एनालॉग में। यहाँ पर आपको इंजन की माल फंक्शन इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। और ये इसकी क्रोम की हैंडल बार रॉड दी गई है। यहाँ पर आपको Honda की ब्रांडिंग मिल जाती है। और ये इसकी जो की है। और यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं, जो कि पहले भी आपको इसी बाइक में मिलते थे, वही पुराने वाले। और यहाँ पर आपको जो है पासिंग स्विच और इंडिकेटर और यहाँ पर हॉर्न का स्विच दिया है। और इसके दूसरी साइड में आपको मिल जाता है इंजन किल का स्विच, और इसी स्विच में आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के ऊपर आपको क्रोम के एलिमेंट देखने को मिल जाते हैं, जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रहे हैं। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर Honda का थ्री में लोगो मिल जाता है, जो कि क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। और इसके फ्यूल टैंक पर आपको बड़े से ग्राफिक्स की पट्टियाँ मिल जाती हैं रेड और व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन में। और नीचे भी आपको क्रोम के एलिमेंट मिल जाते हैं। यहाँ पर 125 और H E T B S six का लोगो दिया गया है ग्राफिक्स के साथ में। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 10.5 लीटर की दी गई है, जो कि फुली ब्लैक कलर का है और जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव भी लग रहा है। और इसकी सीट की क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी सीट की क्वालिटी मिल जाती है और इसकी कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी दी गई है। और इसकी एक सीट काउल के ऊपर आपको साइन का स्टिकर और ग्राफिक्स की पट्टी मिल जाती है।
और यहाँ पर आपको जो है ई का लोगो मिल जाता है, जैसा कि इसमें ई टेक्नोलॉजी दी गई है। और यहाँ पर आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है, अठारह इंच के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में हाइड्रोलिक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो, जो कि क्रोम और रेड कलर के कॉम्बिनेशन में दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और इसकी सीट काउल के पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर का ग्लॉसी फिनिश में और ग्रैब हैंडल मिल जाता है और इसके पीछे की साइड में आपको Honda का स्टिकर मिल जाता है और यहाँ पर बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं, जो कि फ्लेक्सिबल टाइप के दिए गए हैं। और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको बल्ब वाली मिल जाती है। इसका जो लुक है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और पीछे की साइड में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ भी आपको साइन का लोगो मिल जाता है और यहाँ पर सीट का लॉकर दिया गया है और यहाँ भी आपको जो है ग्राफिक्स की पट्टी और क्रोम के एलिमेंट और स्टिकर देखने को मिल जाते हैं। सेम इसके दूसरी साइड में भी यहाँ भी आपको Honda का थ्री में लोगो दिया गया है। और इसके साडी गार्ड की बात करें तो यहाँ भी आपको जो है साडी गार्ड मिल जाता है कंपनी फिटेड, जो आपको एस पी वन में मिलता है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया है और इसका जो चैन सेट कवर है वो फुली प्लास्टिक का दिया गया है, जो कि फुली कवर्ड देखने को यहाँ पर आपको मिल जाता है। अब चलते हैं इसके इंजन की साइड में, तो यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। जैसा कि इस बाइक में पांच गियर दिए गए हैं। यहाँ पर फुटरेस्ट दिया है राइडर के लिए और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं और एक सौ बासठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें 124 सीसी का air cooled four stroke B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 10.74 पी एस की 7500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 11 एनएम का 6000 आरपीएम पर। और इसमें दिया है फाइव स्पीड गियर बॉक्स। इसका कर्व वेट है 115 केजी। इसके एडिशनल फीचर्स में आपको मिल जाता है Honda इको टेक्नोलॉजी और इनहेंस स्मार्ट पावर सिस्टम। अब बात करें इसके इंजन के दूसरी साइड में, तो यहाँ पर आपको स्पार्क प्लग देखने को मिल जाता है इसके इंजन के हेड के ऊपर और यहाँ पर आपको कैटेलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है, जिसके ऊपर मेटल की प्लेट नहीं दी गई है। और यहाँ पर ऑयल फिल्टर का कैप और Honda का लोगो और यहाँ पर किक का लीवर दिया गया है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है ब्रेक पैड ब्लैक कलर के साथ में। और इसके इंजन के हेड के दूसरी साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑक्सीजन सेंसर दिया गया है, जो कि बी एस सिक्स बाइक की पहचान मानी जाती है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो, जिसके ऊपर एक मेटल की क्रोम की प्लेट लंबी सी दी गई है, जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसका जो एग्जॉस्ट है वो काफ़ी अच्छा है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके इंजन के और इसके एग्जॉस्ट के साउंड की। तो अब दोस्तों मैं सबसे पहले बाइक को स्टार्ट कर लेता हूं। तो सबसे पहले मैं की को ऑन कर देता हूं और यहाँ से हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि बाइक जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, तो इसका जो इंजन है वो काफ़ी साइलेंट माना जाता है। Honda की जो टेक्नोलॉजी है वो इंजन के मामले में काफ़ी साइलेंट वाली है।
और यहाँ पर आपको जो है इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको जो है इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड को नोट करा देता हूँ, तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। अब दोस्तों बात करें इसके माइलेज की, तो इस बाइक में आपको 60 से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं, 40 से 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चलाते हैं तो आपको इतना माइलेज मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करें इसके ऑन रोड प्राइस की, तो अगर आप CB shine drum variant में लेते हो तो इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो है अट्ठासी हज़ार चार सौ नौ रुपये। अगर आप इसको डिस्क वेरिएंट में लेते हो तो इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो है तिरानवे हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है। DUGAR Honda Bangur Kolkata showroom की शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का honda shine का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। Thank you दोस्तों।